है कि अधिरे बक्तिरियों स्ट्रेक्च्चिर को हम पढ़े थे और बैक्तिरियन से इस अदर हमने डिफ्रेंट ओर्गेर्डस को अपनेweise के अनदर पी डिसकस किया था आज का जो हमारा topic है आज हम मजीद जो बाकी और्गिनेलिस बैक्टिरिया के cell के अंदर रह गई थी उनको देखेंगे वन बवन यहां पे आपको एक figure नजर आ रहे होगी यहां पे आपको एक बैक्टिरिया का जो cell है वो अंदर से दिखाया गया है कि उसके अंदर कौन-कौन से और्गनेलिस जो है वो पाई जाती है अगर आप इसको गोर से देखें मैं अपने मार्कर को रेड से यहां पे शो करूँगी आपको यहां पे बाहर एक मेंब्रेन जो है वो आपको कैपसूल के नाम से शो की जा रही है जिसको हमने अपने लास लेक्चर के अंदर भी देखा था इसके अलावा इसके अंदर एक और मेंब्रेन है जो के सेल वॉल है यहां पे आपको नज़र आ रही है cell wall के अंदर की जो membrane है वो आपको यहाँ देख रहे है जो कि है cell membrane अच्छा इसके इलावा अगर आप यहाँ पे देखे आपको blue color light blue color का एक fluid निज़र आ रहा है ये क्या है ये basically cytoplasmic matrix है cytoplasmic matrix हम इसको कहते हैं या हम इसको cytoplasm भी कहते हैं अच्छा इसके इलावा आप cytoplasm के अंदर छोटे छोटे यहाँ पे dots देख रहे है ठीक है ये क्या है ये ribosomes है और यहाँ पे अगर आप देखे तो cytoplasm ये जो cell wall थी sorry cell membrane थी हमारे पास cell membrane की अंदर की side वे कुछ invigilations बनी है जिसे हम कहते है mesosomes ठीक है अच्छा अगर हम इसको गोर से देखे हमारे पास एक capsule और एक cell wall है capsule और cell wall के दरम्यान में एक और layer भी sometimes पाई जा सकती है जिसे हम कहते है slime layer इसके लावा हमारे पास यहाँ पे flagelum है ठीक है flagelum जिसे हम कहते हैं और हमारे पास पिलाए है पिलाए को भी हम अपने last lecture में देख चुके हैं और दरम्यान में अगर आप वोर करें तो हमारे पास क्या है chromatin material है हम इसे chromosome भी कहते हैं chromosome भी bacteria के cell के अंदर पाय जाता है single chromosome होता है और इसके great core membrane नहीं होती तो यह general overview है bacteria के cell का या इसके internal structures का इनको one by one हम देखते जाते हैं सबसे पहले हमारे पास है cell membrane cell membrane की हमने अपने last lecture में भी थोड़ी सा इसका जिकर किया था हमने कहा था कि cell wall जो होती है वो cell membrane के उपर होती है इसका मतलब है कि cell membrane जो है वो कहा है it lies beneath cell wall ठीक है cell membrane का काम किया है cell membrane का काम बिसिकली ये होता है कि इसने cell को protect करना होता है और इसने बहुत साइज चीज़ों को cell के अंदर से बाहर लेके जाने में help करना होता है ठीक है cell membrane को हम plasma membrane भी कहते है plasma membrane और इसका जो structure अगर हम देखें तो ये एक thin से layer होती है thin, flexible और इसके एक गिर जो है वो cytoplasm होता है इसके हम कहते है it's around cytoplasm ठीक है cytoplasm के around चारों तरफ जो है cell membrane होती है और ये क्या है ये बहुत ही delicate होती है ठीक है it is very delicate in nature इतनी delicate होती है कि अगर इसमें कोई issue आजाए like अगर ये damage हो जाए तो इससे पूरा cell destroy जाता है यानि के bacteria की death भी cause हो जाती है ठीक है अच्छा cell membrane अब हम prokaryotic cell को देख रहे हैं तो इसकी जो membrane है वो different है from eukaryotic membrane ठीक है different from eukaryotic membrane और वो किस तरह से different है different इस तरह से है कि eukaryotic membrane के अंदर हम जानते हैं के cholesterol पाए जाते हैं तो जो bacterial cell membrane है इसमें क्या होता है कि it lacks sterols और sterols में यानि के example के तोड़ पर हम cholesterol को देख लेते हैं कि इसके अंदर cholesterol वगर नहीं होता ठीक है यह हमने इसके कुछ characteristics को देख लिया हम इसके functions की बात करें कि cell membrane का bacteria के अंदर क्या function है क्या role है जो के play हो रहा है यहां पे तो bacteria के cell membrane के दो functions है पहला काम तो यह है कि it regulates the transport of materials ठीक है regulates the transport of materials different चीजह है जो cell membrane से एक cell के अंदर या बाहर जा रहे हैं तो cell membrane उसको regulate करती है ठीक हम कहते है regulates the transport of proteins nutrients or sugar and electrons और electrons के लावा इसमें कुछ metabolites भी आजाते है and metabolites ठीक है इस तरह की different material पास करता है तो वो उसको regulate करें cell membrane अच्छा दूसरी जो इसकी functionality है वो क्या है कि इसमें कुछ enzymes होते हैं जो के respiration में helpful होते हैं ठीक है it contains enzymes और वो enzymes क्या करते हैं they are useful for respiration ठीक है respiratory enzymes वो इसके अंदर पाए जाते हैं तो यह हमने देख लाए cell membrane को इसके बाद next हम एक और organelle को देख लेते हैं जो के है cytoplasmic matrix cytoplasmic matrix अब अगर इस figure के अंदर आप इसको देखें cytoplasmic matrix हमने किसे कहा था हमने कहा था कि जो blue साब को यहां पर material नज़र आ रहा है यह है cytoplasmic matrix अच्छा हम जैसे prokaryotic cell को one-to-one organelles को देखते जारे हैं हमें यह चीज़ तो clear होगी है कि prokaryotic cell में कोई भी membrane-bounded organelles तो है नहीं अब जब हम cytoplasmic matrix के बात करते हैं तो हम जानते हैं कि cytoplasmic matrix के अंदर ना तो कोई membrane-bounded organelles है no membrane bounded organelles और ना ही इसके अंदर cyto skeleton है जो के आम तोर पे eukaryotic cell के अंदर पाए जाते हैं ठीक है अब cytoplasmic matrix के अंदर होगा क्या cytoplasmic matrix basically हम इसे कहते हैं यह कहां पाए जाते हैं यह हमारे पास जो cell membrane है यानि कि हम plasma membrane कहते है plasma membrane और nucleoid के दर्मियान ने पाए जाते है it is present between plasma membrane and nucleoid अब nucleoid और plasma membrane के दर्मियान में जो भी material होगा उसे हम कहेंगे cytoplasmic matrix अच्छा यह किससे मिलके बने यह जिल-like substance होता है और इसका काम क्या होता है इसका काम यह होता है कि cell के अंदर जितने भी constituents हैं यह जितने भी organelles हैं वो easily move कर सकें ठीक है तो यही वज़ाए कि small molecules जहें वो बहुत easily बहुत rapidly इसके अंदर move करते हैं अच्छा plasma membrane और उसके अंदर कुछ भी होता है उसको collectively हम कहते है protoplast ठीक है इसको भी हम mention कर देते है plasma membrane यानि की जिसे हम cell membrane भी कहते हैं प्लस इसके साथ-साथ everything that is within it everything within लिखतेते हैं इसको कुछ भी उसके अंदर है उस पूरे को collectively हम क्या कहते है इसे हम कहते है protoplast protoplast ठीक है अब protoplast को अगर हम consider करें तो cytoplasmic matrix जो है वो protoplast का एक major component है ठीक है क्योंकि protoplast cell के अंदर की तमाम चीज़े protoplast का हिस्सा है तो इसलिए cytoplasmic matrix जो है एक बहुत बड़ा component है protoplast का कुछ और structures भी पाए जाते हैं cytoplasmic matrix के अंदर और वो structures क्या है उनको भी हम देख लेते हैं हम इनको other structure mention कर देते हैं other structures और वो other structures क्या है कुछ और structures के अंदर मारे पास एक तो chromatin आ जाते है chromatin material इसके इलावा ribosomes होते है mesosomes granules or nucleoid इस जो granules है दो तरह के होते हैं एक organic होते हैं एक inorganic होते हैं तो इस different organelles हैं basically जो के cell के अंदर पाए जाते हैं इनको भी हम one by one देख लेते हैं सबसे पहले हम देख लेते हैं nucleoid को रहे हैं हम कहते हैं कि DNA is present at center of cell कहां है center of cell में है cell के दर्मयान में है लेकिन यह scattered form में है ठीक है और यह जो DNA है इसको अगर हम मजीद detail में देख लें कि किस तरह का DNA है हम कहते हैं कि normally bacteria के cell के अंदर एक single circular DNA पाए जाता है circular DNA और इस DNA के दो strands होते है with two strands ठीक है इस तरह का एक DNA जो है वो इसके अंदर पाया जाता है और DNA के किस form में होता है basically एक लंबा सा एक long सा DNA होता है और वो dense irregular shape का dense shape का पाया जाता है और वो एकठा होता है aggregate सा हुआ हुआ होता है जिसको हम collectively हम इसे कहते है chromatin जीक है यानि कि large सा DNA है हमारे पास और वो large DNA जो है वो tightly fold हुआ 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 है यहाँ पे अगर हम इसको figure में दुवारा से देखें यहाँ पे आपको ने जरा रहा है यह उस नूडल टाइप structure आपको ने जरा रही किया है large DNA है जो के tightly fold हुआ है और cell के दर्मयान में है overall bacterial cell की बात जब हम करते हैं तो हम कहते हैं कि bacteria के अंदर single chromosome है और जब single chromosome होता है तो हम उसे कहते हैं कि क्या है है heploid है तो हम कहते हैं bacterial cell is heploid तो हमने देख लिए इसके इलावा कुछ और structure जो के cell के अंदर पाये जाते है इसके अंदर हमारे पास आ जाता है plasmid plasmid क्या है plasmid जो है उसे हम कहते हैं normally हमारे पास chromosome के साथ plasmid पाये जाता है plasmid भी bacterial cell का एक part है बहुत कम ऐसे cells होते हैं कि नहीं होता और यह क्या है self replicating structure होता है self replicating structure और यह hack है basically यह circular DNA होता है हमारे पास circular double stranded DNA ठीक है mostly क्या होता है कि chromosome और plasmids से दोनों इकटे पाये जाते है chromosome plus plasmid ठीक है अच्छा अब इसका काम क्या है यह growth वग्यरह के लिए metabolism के लिए helpful नहीं होते इसको भी हम mention कर देते हैं not essential for growth and metabolism और इनका काम क्या होगा अगर growth में नहीं है metabolism में helpful नहीं है तो फिर क्या काम है इनका काम यह है कि यह ठीक है यानि के अगर इनके अंदर कोई germs आजाएं या कोई drugs जो इनके ओपर act करे होते हैं bacteria के ओपर तो plasmid क्या करते हैं कि वो इनके खिलाफ act करते हैं ठीक है इनका structure कुछ इस किसम का आपके सकते हैं ring नुमा structure होता है क्योंकि circular यह नहीं है और इसका काम क्या होते है नुमली जब हम genetic engineering के बात करते हैं तो genetic engineering में हम use करते है plasmids को वो किस तरह से वो इस तरह से के यह एक vector का काम करते हैं ठीक है genetic engineering के जो टेक्नीक से उसके अंदर plasmid use होते bacteria के और वो इसलिए क्योंकि bacteria बहुत जल्दी grow करता है तो यह हमने देख लिया plasmid को इसके बाद एक बहुत important structure हमारे पास और है जिसे हम कहते हैं ribosomes ribosomes क्या है ribosomes basically एक ऐसी और गनली है जो कि हम कहते हैं कि RNA और protein से मिलके बनी है RNA and proteins और इसका काम क्या होता है इसका काम होता है यह they are helpful in protein synthesis cell के अंदर जब भी protein बन रहा होता है वहां पे ribosomes helpful होते हैं अब ribosomes जो हैं कुछ तो attach होते हैं plasma membrane से some attached to plasma membrane और बाकी जो हैं वो float कर रहे होते हैं cytoplasm के अंदर ठीक है और इन ribosomes को अगर हम eukaryotic ribosomes के साथ compare करें तो prokaryotic ribosomes का size है वो small होते है they are smaller in size एक cell की जब हम बात करते हैं एक bacterial cell की normal bacterial cell की तो हम कहते हैं के एक cell one cell contains thousands of ribosomes ठीक है quantity काफी ज्यादा होती है एक cell के अंदर इस figure के अंदर हम एक दफ़ा अगर इसको देख लें यहां पे आपको यह जो dot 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 structure नजर आ रहे हैं यह क्या है यह ribosomes है ठीक है तो यह हमने देख लिए ribosomes को इसके बाद एक और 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 जिसको हमने अपने structure में देखा था उससे हमने का था मीजोजोम्स मीजोजोम्स क्या है मीजोजोम्स भी cell के अंदर पाई जाने वाले और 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 हर cell के अंदर नहीं होती कुछ cells के जाती है यह क्या है बेसिकली cell membrane जब मीजोजोम्स हमरे पास बन जाते हैं यहां पर आगर आप इसको देखें यहां पर हमने देखा था कि cell membrane जो है वह इंदर की तरफ फोल्ड हो रही है तो हमरे पास structure बनते हैं जिस हम कहते हैं अब मीजोजोम का क्या फाइदा है मीजोजोम क्या वड़ते हैं इसको हम देखते हैं मीजोजोम जो है वह एक vesicle number structure होता है ठीक है जैसे कि हम अगर eukerotic cell की बात करें तो eukerotic cell के नर्मारे पास golgi bodies बन जाते हैं ठीक है तो उससे मिलता है जोलता है structure मीजोजोम और इसका काम क्या है धेर सारे functionalities है इसकी एक तो यह कि it is involved in DNA replication ठीक है इसके इसके इलावा कुछ चीजों को export भी यह करता है export of exocellular enzymes ठीक है कुछ enzymes जिनने cell से बाहर जाना है तो वह क्या करेंगे with the help of mesozoom social से बाहर चले जाएंगे इसके इलावा कुछ respiratory enzymes होते हैं जो के mesozoom के साथ पाए जाते हैं यानि के mesozoom के उपर पाए जाते हैं ठीक है तो respiratory enzymes are present on mesozooms ठीक है sorry मैं राइटिंग बहुत ही गंदी हो रही है यह हमने देख लिया mesozooms को अच्छा एक last organelle जिसके हमने पहले भी बात की थे अपने lecture में वह क्या है granules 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 and storage bodies हम इसे कह देते है granules and storage bodies क्या है basically यह वह structures हैं जो के एक तो food को store करते हैं और दूसरा उसको excrete करने में जो waste material हो तो इसको excrete करने में helpful होते हैं ठीक है तो हम जानते हैं कि बैक्तिरिया जो है वह normally ऐसे conditions में पाए जाता है जहां पे उसको food बहुत ज्यादा available नहीं होती है तो बैक्तिरिया की यह कोशिश होती है कि वह food को ज्यादा सजारा store कर ले और store करने के लिए कुछ organelles या कुछ structure जो है वह bacterial cell के अंदर पाए जाते हैं अच्छा इसको पहले एक तो पहली बात हम लिख लेते हैं कि bacteria stores extra nutrients ठीक है extra nutrients को बैक्तिरिया जो है store कर लेता है अच्छा अब वह store किस तरह से करता है store जो है glycogen को कर लेगा sulfur या फिर fat phosphate ठीक है तो इस तरह से वह food को store कर रहा है अच्छा यह तो हमने food किया storage की बात कर ली अब जब हम waste products की बात करते हैं तो जो waste material है वह क्या होगा bacteria के case में waste जो है वह क्या होता है alcohol lactic acid and acetic acid ठीक है तो यह waste material है step by step one by one करके bacterial cells से बाहर की तरफ excrete हो जाते हैं तो यह हमने देख लिए कुछ organelles इनको आज धुरसा revise के लेते हैं सबसे पहले तो हमने bacterial cell को देखा कि bacterial cell किस तरह का होता इसके अंदर कौन कौन से organelles हैं कैसे दिखती हैं पिर उनको one by one हमने देखा cell membrane की हमने बात की और हमने cytoplasmic matrix की asitoplasmic की टाल की बात की चुच के बात के बात abs फिर हमने nicolite को देखा plasmid को देखा ribosomes को देखा this – spontaneously और mesozomes को देखा बात की तो यह की ते बेक्तिरिया के अंदर पाई जानेवाण तमाम नेक्स्ट लेक्चर के अंदर हम बेक्टिरिया के डिफरेंट फॉंक्शन को देखेंगे जिसे के निउट्रिशन और रिप्रोड़क्शन और बेक्टिरिया